तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम किसी भी samkon tribhuj Mein lamb का और कर्ण का मान ज्ञात करना सीखेंगे। जी हाँ, कोई भी samkon tribhuj हो उसमें लंब और कर्ण का मान ज्ञात करना हो तो इस वीडियो को देखने के बाद आप बड़े ही आसान तरीका से ज्ञात कर सकते हैं। तो आइए हम सबसे पहले यह जान लेते हैं कि samkon tribhuj होता क्या है और samkon tribhuj में क्या-क्या दिया रहता है और क्या निकालना है इस क्वेश्चन में। तो देखिए, samkon tribhuj उस त्रिभुज को कहते हैं ना जिसका एक कोण समकोण हो। समकोण का मतलब होता है कि एक कोण 90 डिग्री का हो। तो देखिए हमारा जो त्रिभुज है यहाँ पर दिया गया है, इस त्रिभुज में देखिए ये ए बी सी एक त्रिभुज है। इसमें ये वाला जो कोण है ना, जो कि लंब यहाँ पर जो है ना, जहाँ पर लंब सीधा आता है ना, यहाँ पर हमारा 90 डिग्री का कोण बनता है। तो यहाँ पर हमारा 90 डिग्री का कोण बन रहा है। अब देखिए त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, यह भी आपको ध्यान में रखना है। तो एक कोण तो हमारा यहाँ पर 90 डिग्री हो गया। अब ये दोनों कोण मिलाकर यहाँ पर 90 डिग्री होना चाहिए, तभी ना 90 डिग्री और दोनों कोण को मिलाकर 90 डिग्री 180 डिग्री होगा। चूँकि किसी भी त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, समझ रहे हैं ना। अब ये 90 हो गया तो ये samkon tribhuj हो गया। अब देखिए samkon tribhuj जिस भी रेखा पर खड़ा है, यानी जिस पर भी खड़ा है, ये हमारा आधार है। तो ये samkon tribhuj का क्या हो गया, आधार हो गया। यानी आधार का जो मान है हमारा 3 सेंटीमीटर दिया है। अब देखिए जो ये सीधा लाइन है ना, इसको हम बोलते हैं लंब, जो कि सिर से एकदम यहाँ पर त्रिभुज में मिला हुआ है आधार में, और यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बना रहा है, तो इसको हम बोलते हैं लंब। अब देखिए ये लंब का जो शीर्ष है और आधार का जो राइट साइड का शीर्ष है, इन दोनों को मिलाने वाली जो सबसे लंबी रेखा है इसको हम बोलते हैं कर्ण। यानी ये हमारा कर्ण, ये है आधार और ये है लंब। तो इसमें हमारा कर्ण का मान दिया है, आधार का मान दिया है, और हमको ये वाट का मतलब क्या कि यहाँ पर जो भी है यहाँ पर हमको निकालना है कि यहाँ पर क्या होगा। अगर ये 9 सेंटीमीटर है, ये 3 सेंटीमीटर है, तो ये लंब का मान क्या होगा यही हमको ज्ञात करना है। और हमने यहाँ पर लिखा भी है कि लंब का मान ज्ञात करें। तो केवल एक सूत्र और आप जो है इस तरह के अनेकों क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए वो सूत्र क्या है। तो देखिए ये है हमारा इम्पोर्टेंट फार्मूला जिसको Pythagoras ने इसको बनाया था, यानी Pythagoras प्रमेय का यह फार्मूला है। तो देखिए हमारा फार्मूला क्या है, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। ये होता है हमारा सिंपल सा फार्मूला, और इसी फार्मूला के यूज करके samkon tribhuj में किसी भी भुजा का मान ज्ञात किया जाता है, समझ रहे हैं ना। अब देखिए इस त्रिभुज में क्या निकालना है, लंब निकालना है। यहाँ पर लंब निकालना है और कर्ण और आधार दिया है, तो लंब निकालने का सूत्र क्या होगा वह निकालना सीखे। सबसे पहले देखिए यहाँ पर क्या है, कर्ण स्क्वायर, हमको लंब का मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर कर्ण स्क्वायर है, तो हम यहाँ पर कर्ण का स्क्वायर कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर जो आधार स्क्वायर है ना, प्लस में आधार स्क्वायर को इधर लाएँगे तो यहाँ पर आपका माइनस का आधार और स्क्वायर है तो स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए बराबर है तो बराबर, और बराबर के राइट में हमारा लंब स्क्वायर यहाँ पर बच जाएगा, यानी यहाँ पर हमारा लंब और का यहाँ पर स्क्वायर हम कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या है, लंब का स्क्वायर है, हमको लंब का मान ज्ञात करना है। तो देखिए बराबर के राइट में क्या है, स्क्वायर है, अगर ये स्क्वायर बराबर के लेफ्ट में लाएंगे ना तो यहाँ पर रूट चढ़ जाएगा, तो यहाँ पर लंब बराबर रूट ओवर कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर हो जाएगा। तो लंब जो राइट में है ना इसको हम लेफ्ट में कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे लंब बराबर रूट ओवर रूट ओवर कर्ण स्क्वायर माइनस का आधार स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर और माइनस का आधार का यहाँ पर हम स्क्वायर कर देंगे। अब देखिए मैंने यहाँ पर किया क्या है, ये रू ये जो स्क्वायर है इसको हमने इस पर रूट कर दिया है, और जो लंब इधर है ना उसको बराबर के लेफ्ट में लाया है, और जो ये कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर बराबर के लेफ्ट में है इसको हमने बराबर के राइट में ला दिया है। यानी बराबर में जब संख्याएं हैं तो दो बराबर चार लिखिए, चार बराबर दो लिखिए, बात तो बराबर है, तो इसी को मैंने यहाँ पर पलट दिया है, यानी लंब को इधर कर दिया है और ये वाला संख्या मैंने इधर कर दिया है, और इस पर जो स्क्वायर है इसके बदले मैं इस पर रूट चढ़ाया है जो कि यहाँ पर आपको दिख रहा है, समझ रहे हैं ना। अब देखिए यहाँ से आपका लंब का मान जो है निकल जाएगा। आपको क्वेश्चन में क्या दिया है, ये कर्ण का मान दिया है नौ सेंटीमीटर, तो जहाँ पर एक कर्ण वहाँ पर हम नौ सेंटीमीटर रखेंगे, और माइनस आधार का मान क्या दिया है, तो आधार का मान है तीन सेंटीमीटर। चलिए फार्मूला को यूज करते हैं। यहाँ पर क्या है, कर्ण का स्क्वायर, तो जहाँ पर एक कर्ण है वहाँ पर हम नौ सेंटीमीटर रखेंगे, यानी कर्ण का मान जो है ना हमारे यहाँ पर नौ सेंटीमीटर हो जाएगा, और स्क्वायर है तो हम स्क्वायर कर देंगे। अब देखिए माइनस आधार, आधार का मान है हमारा तीन सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हम तीन का जो है स्क्वायर कर देंगे, और रूट है तो इस पर हम रूट लगा देंगे। अब देखिए हमारा लंब का मान यहाँ से निकलेगा, तो लंब बराबर हमारा इतना हो गया। अब देखिए जब नौ का स्क्वायर करेंगे तो नौ नौ का हो जाएगा आपका इक्यासी, और तीन का स्क्वायर करेंगे तो तीन तीन का हो जाएगा आपका नौ, और रूट है तो रूट चढ़ जाएगा, और ये हमारा लंब का मान निकल रहा है। अब अब देखिए रूट भर में क्या है, इक्यासी माइनस नौ, यानी इक्यासी में से नौ को घटाना है, तो चलिए घटा लेते हैं, यहाँ पर रूट भर देंगे। इक्यासी में से नौ घटाना है, देखिए एक में से नौ तो घटेगा नहीं, तो इसमें से काट लेंगे इसमें ना, तो यहाँ पे बचेगा सात, यहाँ पे हो जाएगा ग्यारह, तो ग्यारह में से नौ घटाएंगे तो यहाँ पर आपका दो, और यहाँ पर हासिल दें तो सात बचेगा, यानी रूट ओवर बहत्तर, यानी लंब का जो मान है ना हमारा रूट ओवर बहत्तर आ चुका है, और ये इस पहले क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। तो ये रहा हमारा सेकंड नंबर क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में हमको कर्ण का मान ज्ञात करना है। तो चलिए samkon tribhuj में देखते हैं कि क्या क्या दिया है और निकालना तो कर्ण का मान है, तो क्या क्या दिया है इसमें। तो देखिए ये है हमारा ए बी सी एक samkon tribhuj, जिसमें ये वाला जो कोण है ना हमारा नब्बे डिग्री का होगा, यानी समकोण होगा, समझ रहे हैं ना। तो कोण बी जो है ना समकोण है। अब देखिए बी से सी तक की दूरी आठ सेंटीमीटर है, जिसको हम बोलते हैं आधार, यानी आधार का जो मान है ना आठ सेंटीमीटर है। और ये जो बी, जो ए से बी तक की दूरी है ना, ये जो सीधा लाइन है इसको हम लंब बोलते हैं, तो लंब का मान हमारा बारह सेंटीमीटर है। और ये जो सबसे लंबी भुजा है ए सी, इसको बोलते हैं कर्ण, यानी कर्ण का मान जो है ना हमको ज्ञात करना है, समझ रहे हैं ना।
तो यहाँ पर देखिए हमने फार्मूला लिख रखा है कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। हमको कर्ण का मान ज्ञात करना है तो यहाँ से हमको कर्ण का सूत्र पता करना होगा। तो कर्ण का स्क्वायर है, इस स्क्वायर को हम अगर हटा देते हैं तो कर्ण का मान हमारा निकल जाएगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे कर्ण बराबर, ये जो स्क्वायर है बराबर के लेफ्ट में, इसको बराबर के राइट में लाएंगे तो यहाँ पर आपका रूट चढ़ जाएगा, यानी रूट ओवर लंब का स्क्वायर और प्लस में यहाँ पर आपका आधार का स्क्वायर हो जाएगा। ये हो गया आपका फार्मूला कर्ण का, समझ रहे हैं ना। अब देखिए हमारा क्वेश्चन में क्या किया जाए, तो हमारा क्वेश्चन में दिया ये है हमारा लंब, लंब का मान है बारह सेंटीमीटर, तो जहाँ पर है लंब वहाँ पर हम बारह सेंटीमीटर रखेंगे। तो सबसे पहले रूट है, लंब है, लंब का मान है बारह सेंटीमीटर, स्क्वायर है तो स्क्वायर करेंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या है, प्लस तो प्लस देंगे, आधार का मान कितना है आठ सेंटीमीटर, तो हम यहाँ पर आठ का स्क्वायर कर देंगे। अब देखिए हम जब यहाँ पर स्क्वायर करेंगे बारह का, तो बारह बना होता है एक सौ चौवालीस, प्लस है तो प्लस, आठ का स्क्वायर करेंगे तो आठ आठ होता है चौंसठ, और रूट है तो इस पर रूट दे देंगे। अब देखिए यहाँ पर एक सौ चौवालीस में प्लस करना है चौंसठ, तो कितना होगा देखिए यहाँ पर चार में चार जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा यहाँ पर आठ, चार में छः जोड़ेंगे तो दस का जीरो हासिल वन, और एक में एक हासिल जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा दो, यानी दो सौ आठ हो गया। यानी जो कर्ण का मान है ना हमारा यहाँ पर रूट ओवर दो सौ आठ आ गया। और जब दो सौ आठ का हम वर्गमूल निकालेंगे निकालेंगे ना तो आपका वर्गमूल आएगा चौदह और रूट ओवर बारह, और यही इस क्वेश्चन का हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं कितने आसान तरीका से किसी भी समकोण त्रिभुज में लंब का मान, आधार का मान और कर्ण का मान भी आप ज्ञात कर सकते हैं, केवल एक फार्मूला, और उसी फार्मूला को आपको लंब, कर्ण और आधार का मान ज्ञात कर लेना है फार्मूला में ही। उसके बाद जो क्वेश्चन में दिया रहता है उसको बैठा देना है और आपका आंसर सिंपल तरीका से आ जाएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और इस वीडियो के माध्यम से आपने लंब का और कर्ण का मान ज्ञात करना सीख लिया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि अगले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिले और आपकी जो मैथ की तैयारी है ना हमेशा चलती रहे।